Kunwer Sachdev. दुनिया में ऐसे कई लोग हैं जो परेशानियों का डटकर मुकाबला करते हैं और बड़ी सफलता हासिल करते हैं। ऐसे ही एक शख्स हैं सुकाम कंपनी के फाउंडर कुंवर सचदेव। एक समय ऐसा भी था जब कुंवर को पेन बेचकर अपनी पढ़ाई का खर्चा निकालना पड़ता था, लेकिन आज वह करोड़ों की कंपनी के मालिक हैं। जानते हैं कैसे घर घर जाकर पेन बेचने वाले लड़के ने 2000 करोड़ रुपए की कंपनी खड़ी कर दी। कुंवर का जन्म दिल्ली के एक पंजाबी परिवार में हुआ था। कुंवर अपने दो भाई और माता पिता के साथ छोटे से घर में रहा करते थे। कुंवर के पिता भारतीय रेलवे में क्लर्क थे और माँ हाउसवाइफ थी। कुंवर ने प्राइमरी तक की पढ़ाई प्राइवेट स्कूल में की, फिर पैसों की कमी के कारण उन्हें सरकारी स्कूल में डाल दिया गया। बारहवीं पास करने के बाद कुंवर ने मेडिकल का एंट्रेंस एग्ज़ाम पास कर लिया, लेकिन इंटर में उनके सिर्फ़ उनचास फ़ीसदी नंबर थे। इस वजह से उनका एडमिशन नहीं हो पाया। इसके बाद कुंवर ने फिर से बारहवीं का एग्ज़ाम दिया और इस बार अपने स्कूल में टॉप किया, लेकिन इस बार मेडिकल का एंट्रेंस एग्ज़ाम पास नहीं कर पाए। इसके बाद कुंवर को इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन मिल गया। कुंवर का इस कोर्स में कोई इंटरेस्ट नहीं था, फिर भी वो लगे रहे। कॉलेज के दिनों से ही कुंवर को पढ़ने का शौक था, यही आदत बाद में उनके काम आई। पढ़ाई के साथ साथ कुंवर अपने भाई के साथ घर घर जाकर पेन बेचते थे। इससे वो अपने परिवार की मदद कर पाते थे। पढ़ाई पूरी करने के बाद कुंवर ने एक केबल कम्युनिकेशन कंपनी के सेल्स डिपार्टमेंट में जॉब कर ली। यहाँ काम करते हुए उन्हें एहसास हुआ कि भारत में बिज़नेस करना एक अच्छा कमाई का ज़रिया साबित हो सकता है। यह बात उन्नीस सौ अट्ठासी की है। कुंवर ने जॉब छोड़ दी और दिल्ली में अपना केबल का बिज़नेस शुरू किया, जिसका नाम उन्होंने सुकाम कम्युनिकेशन सिस्टम रखा। बिज़नेस तो खुल गया था, लेकिन कुंवर को मैन्युफैक्चर के बारे में कोई समझ नहीं थी। इसके चलते उन्होंने कुछ अच्छे इंजीनियर को अपने यहाँ काम दिया। नए काम के चलते कई लोगों ने उन्हें बेवकूफ़ भी बनाया, लेकिन कुंवर समय के साथ कुछ ना कुछ सीखते रहे। केबल टीवी का काम चल पड़ा था। कुंवर ने देखा कि अब हर घर को केबल कनेक्शन की ज़रूरत है। इसी के साथ कुंवर ने टीवी के उपकरण जैसे एम्पलीफायर और मॉड्यूलेटर्स बनाने शुरू किए। कुंवर ने उस दौरान देखा कि भारत में बिजली की समस्या बहुत ज़्यादा है। कुंवर बताते हैं कि उनके घर का इन्वर्टर भी अक्सर ख़राब हो जाता था। इसे ठीक करवाने के लिए उन्हें मैकेनिक को बार बार बुलाना पड़ता था। एक बार गुस्सा कर उन्होंने खुद ही इन्वर्टर खोला और देखने लगे कि दिक्कत क्या है। इसके बाद उन्होंने अपने बिज़नेस की आर एन डी टीम को बुलाया और कहा कि अच्छे से देखकर बताओ कि इसमें क्या खराबी है। तब कुंवर को पता चला कि मार्केट में जो भी इन्वर्टर बन रहे हैं, उसमें खराब मटेरियल लगाया जा रहा है। इसके बाद कुंवर ने खुद इन्वर्टर बनाने की सोची। तब उन्होंने उन्नीस सौ अट्ठानवे में सुकाम पावर सिस्टम्स के नाम से एक कंपनी डाली और एक केबल टीवी बिज़नेस चल पड़ा था। वहीं कुंवर ने दूसरी कंपनी की नींव भी रख दी थी। कुंवर बताते हैं, उस समय लोगों को नई टेक्नोलॉजी के बारे में बताना और उसे खरीदने के लिए मनाना बेहद मुश्किल था। काफ़ी मेहनत के बाद लोगों ने इसे स्वीकार किया और साल 2000 में सुकाम दुनिया की पहली ऐसी कंपनी बन गई जो प्लास्टिक बॉडी वाले इन्वर्टर बनाती थी। प्लास्टिक बॉडी बनाने का आइडिया कुंवर को तब आया जब उनके बेटे को इन्वर्टर से करंट लगा था। अब 55 साल के सुकाम कंपनी के फाउंडर कुंवर सचदेव करीब 2300 करोड़ की कंपनी के मालिक हैं। इस कंपनी में सोलर प्रोडक्ट भी बनते हैं जो दिन में 10 घंटे बिजली दे सकते हैं। इसके प्रोडक्ट अब तक भारत के एक लाख घरों में लगाए जा चुके हैं। सुकाम के सोलर प्रोडक्ट की डिमांड देश में ही नहीं, विदेश में भी है। कुंवर की सोच और कड़ी मेहनत ने उन्हें सच में एक राजकुमार बना दिया है।